दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत सरकार के पांच ऐसे नियमों के बारे में जो कि एक सेप्टेंबर से लागू होने वाले हैं और वो सारे के सारे आप से जुड़े हुए हैं तो वीडियो को सबसे पहले बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है क्योंकि ब बार बार बढ़ा करके जो है अब इस बार 14 सेप्टेंबर कर दिया है और ये लास्ट डेडलाइन हो सकती है दोस्तो अगर आपने अपने अधार कार्ड में आपका अधार कार्ड दस साल पुराना हो चुका है और उसमें आपने डॉकुमेंट सब्डेट नहीं कराए हैं तो पहले फ्री में पैन कार्ड अधार कार्ड से लिंक हो रहा था जब किसी नहीं कराया और जब उसमें पैनल्टी लगने शुरू हुई तो सब को कराना पड़ा आज की डेट में हजार रुपे पैनल्टी चल रहे है और लोग आज भी अधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कर तो ऐसी गलती ना करें, गवर्मेंट बार बार डेट बढ़ा रही है, कब तक बढ़ाएगी, लास्ट डेट इसकी 14 सेप्टेमबर है, तो अगर आपने अपने अधार काड में डॉकमेंट सब्डेट नहीं कराए हैं, तो जल्दी से करा लीजिए, आपको इसमें क्या करना है, करना कुछ नहीं है, आपके अधार काड में, अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा, तो सिर्फ आपको पोटल पे जा करके, आपना पैन काड और एक वोटर आईडी काड, दो डॉकमेंट अपलोड करने हैं, एक आईडी परूफ के रूप में, और दूसरा एड्रस पर सिर्फ दो डॉकमेंट आपको अपलोड करने हैं, और आपका आधार काड जो है, अपडेट हो जाएगा, डॉकमेंट अपडेट हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ इतना सा काम करना है, दूसरी बड़ी ख़बर है रासन काड से जोड़ी, तो दूसरी इस इस एप के माद्यम से कर सकते हैं, और इसके अलाव अगर किसी का नाम एड़ करना चाहते हैं, तो वो भी सुविदा इसी एप के अंदर दी गई है, आप इसी एप के माद्यम से उसमें अपना परिवार के किसी भी सदस्कार नाम एड़ कर सकते हैं, तो ये सारे काम आप आप इसी एप के अंदर से कर सकते हैं तो ये दूसरी बड़ी ख़वर है तो तीसरी बड़ी ख़वर LPG Gas Cylinder को लेके हैं दोस्तो एक सितंबर के बाद में LPG Gas Cylinder के दाम या तो कुछ कम हो सकते हैं या कुछ बढ़ सकते हैं और अब बात करते हैं चौथी बड़ी ख़वर के लिए दोस्तो अब बात करते हैं चौथी बड़ी ख़वर के बारे में दोस्तो Government of India ने एक ULI करके एप लॉंच कर दिया है RBI Governor Sashikhan Dazji ने इस एप को लॉंच कर दिया है अब आप जैसे UPI की तरज पर किसी को पैसा बेजते थे उसी तरह से अब आप इस एप के माध्यम से लोन ले सकते हैं आपको बहुत ही आसानी से लोन मिलने वाला है लोन के लिए आपको चक्का लगाने की कहीं पर जरूत नहीं पड़ेगी आपको बैंक जाने की जरूत नहीं आपको घर बैठे लोन मिलेगा आपके मोबाइल फॉन से जैसे फॉन पे में आप किसी को पैसा बेजते हैं एक क्लिक में पैसा ट्रांसफर होता है उसी तरीके से आपको एक क्लिक में जो है loan मिलने वाला है तो यह चौथी बड़ी खवर आपके लिए होने वाली है दोस्तो पांचवी खवर है सुकन्या सम्रदी योजना के बारे में दोस्तो सुकन्या सम्रदी योजना में जो पुराने टाइम पे जो दादा दादी थे, उनको जो गॉर्मेंट ने हटा करके, अभी चानूनी तौहर पर, जो भी उनका कानूनी वारिस होगा, उसको अलाव कर दिया है, पहले वाला जो सिस्टम है, उसको बंद कर दिया हैं, जो दादा दादी रैस्टेशन कराय हुए थे अपने बच्चीों के, तो उनको हटा करके उनका कानूनी तोर पर जो उनका वारिस होगा उनको जो है उनका कानूनी वारिस माना जाएगा ये सुकन्या समरद्धियोजना की पांच बड़ी खबर है इसके अलावा जो दो-दो रेजिस्टेशन करे हुए हैं बच्चीयों के उनको भी एक हाते को पसंद आई होगी अकर ये जानकारी पसंद आई है तो एक लाइक कर दें साथी चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि ऐसे वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको आगे भी सबसे पहले मिलती रहे तो गाइस थैंक य पर वाइस वीडियो